हेलो फ्रेंड्स मैं आपकी दोस नायरा आपका स्वागत करती हूँ हमारी चैनल हेल्थ इस वेल पर अक्सर कहा जाता है कि बच्चों की अच्छी सेहत के लिए और उनके वजन को संतूलित करने के लिए हमें वो सारे खादे परदार्ग उन्हें खिलानी चाहिए ताकि उनकी शरी को भरपूर पोशन मिल सके और उनका वजन और हाइप दोलो ही सही एज में सही तरीके से बढ़ सके जब भी घी खाने की बात हाती है तो बड़े लोग काफी ज्यादा संकोच करते हैं क्योंकि वो यह सोचते हैं कि जब भी हम घी का सेवन करेंगे तो उसकी वज़े से हमारे शेरी के अंदर फैट बढ़ जाएगा लेकिन अगर यही बात हम बच्चों के दिये करें तो यह काफी अच्छा माना जाता है यदि आपका बच्चा एक वर्ष से उपर है यानि कि एक साल से बड़ा हो गया है तो उसके वज़न को संतूलित करने के लिए और सही वज़न के लिए आप रोजाना उसे उसके खाने क उसके अंदर घी की मात्रा डालकर दे सकते हैं घी के अंदर प्रफर्वतिक रूप में काफी उर्जा होती है जो बच्चे के शरीर के अंदर उर्जा भरती है और पूरे दिन के लिए उसे एनरजी भी देती है उसकाican कि ए गी का सेवन व्यदी बच्चों को खलाया जाए आ ऐसा करने से बच्चों का आहार पूरी तरीके से संपूर्ण बन जाता है और संपूर्ण आहार की वज़े से उनकी ग्रोध भी अच्छी हो पाती है जब भी हमारे बच्चों का आहार एकदम पूरा होता है और उसमें किसी भी पोशित तत्व की कमी नहीं होती है तो उनके शरीर काफी ज्यादा अच्छे तरीके से ग्रोथ कर पाता है उनका तंत्री का तंत्र और इम्यून सिस्टम दोरों ही सही तरीके से काम करते हैं जिसकी वज़े से उनकी रोग प्रतिरोधक्षमता बढ़ती है और बिमारियों से लड़ने में उन्हें काफी ज्यादा सहायता मिलती है सो दोस्तो यदि आप भी अपने बच्चों को घी का सेवन कराएंगे तो वो किसी भी बिमारियों से लड़ने के लिए सक्षम हो सकते हैं बस आपको इसकी माता पर थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है पिर चाहे आपके बच्चे एक साल के हो या फिर दस साल के आपको अपने बच्चे की खाने के अंदर घीर डालना चाहिए लेकिन ज़रूरत से ज्यादा नहीं क्योंकि किसी भी चीज की माता का जरूरत से ज्यादा होना आपके बच्चे के लिए हाने कालग भी हो सकता है इस वीडियो को देखी और अपने व्यूस को हमाई साथ शेयर करेए मेरी ब्यूटी और हेल्स से रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए तब तब मैं आपकी दोस्त नायरा आपसे इजाज़त लेती हूँ